दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप privacy policy का पेज जनरेट करेंगे। जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, home, disclaimer, about us, privacy policy, contact us. तो ये सारे पेज वैसे तो हमने एक वीडियो के अंदर सीख लिए हैं कि किस तरीके से बनाते हैं, कैसे सेट करते हैं। एंड अलग अलग वीडियोस अब इसकी चल रही है। जैसे मैंने आपसे पहले अबाउट अस और कॉन्टैक्ट अस की वीडियो अपलोड कर दी है, तो आज हम जानेंगे गेट privacy policy या फिर how to how to create या सेट privacy policy page किस तरीके से आप लगाएंगे अपने blogger website के ऊपर। यहाँ पे आपको मैं दिखा दूँ ओपन करके, कुछ इस तरीके का privacy policy का एक पेज हम बनाने वाले हैं। काफ़ी लंबा पेज है एंड सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई हैं, टोटल कंप्लीट डिटेल है यहाँ पे। तो ऐसा ही हम पेज आज जनरेट करेंगे अपने एक न्यू website के लिए। ये वाला जो हमारा website है एम के टेक ब्लॉग्स, तो यहाँ पे आ जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है पेज का, इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं तो दो पेज मेरे ऑलरेडी यहाँ पे मैंने बना के रखे हैं, कॉन्टैक्ट अस, अबाउट अस। तो यहाँ पे एक और न्यू पेज ऐड करेंगे। यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है न्यू पेज, यहाँ क्लिक कर देता हूँ। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे एडिटर ओपन हो गया है। तो हमें यहाँ पे लिखना क्या है, हमें बनाना है privacy policy. तो यहाँ पे सीधा हमें यहाँ पे लिख ही देता हूँ privacy policy जो आपको बनाना है, या फिर आप गेट प्राइवेसी लिखना चाहे, जैसा भी आप लिखना चाहे तो वो यहाँ पे ईजिली आप लिख सकते हैं, इसमें कोई ऐसा इशू नहीं है। बाकी पेज बनाने आपको बहुत ज़रूरी है अगर आपको AdSense अप्रूवल अपने website पर लेना है तो इस तरीके से ये कर देंगे, इसको यहीं छोड़ेंगे। अब आपको गूगल का एक न्यू टैब ओपन कर लेना है, यहाँ आ जाएंगे। सेम प्रोसेस होने वाला है प्रीवियस। तो यहाँ पे सर्च करना है privacy policy जनरेटर या फिर privacy policy generator for blogger search करेंगे तो काफ़ी वेबसाइट्स आपको आ जाएंगे यहाँ पे। अगर आप खुद से राइट करना चाहें तो गूगल ट्रांसलेटर की मदद से या फिर किसी और ट्रांसलेटर की मदद से हिंदी में बोल के किसी दूसरी privacy policy को देखकर same to same privacy policy अपनी खुद की जनरेट कर सकते हैं। बाकी ये वाला जो तरीका है हम यहाँ से यूज कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं, सौ परसेंट सेफ है। ओपन करेंगे, फर्स्ट वाले website को यूज कर रहा हूँ मैं। एंड यहाँ पे आने के बाद में यहाँ पे पूछेगा आपको कि आपका एप्लीकेशन के लिए बनाना चाहते हैं फिर website के लिए, तो मैं यहाँ पे website पर टिक करके continue and get privacy policy पे कर देता हूँ क्लिक। Then यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे अब आपसे पूछ रहा है what is your website URL. अब आपको अपने website का एक यूआरएल दे देना है दोस्तों। सिंपली इसको मैं बैक कर देता हूँ। इसको बैक करने के बाद में अब यहाँ पे नीचे आएंगे तो व्यू ब्लॉग का एक ऑप्शन आता है, यहाँ इसको website को ओपन होने का थोड़ा सा वेट करेंगे। Then ऊपर आपका जो यूआरएल है यहाँ आ जाता है, फुल यूआरएल कॉपी करूँगा। कॉपी करने के बाद में यहाँ से वापस से चलेंगे जहाँ हम बना रहे हैं वहाँ पे, एंड यहाँ पे हम जो यूआरएल है इसको पेस्ट कर देंगे। Then यहाँ पे जैसे मैं पेस्ट कर देता हूँ तो यहाँ पर यूआरएल आ गया है। What is your website name, तो हमारा नेम है एम के टेक ब्लॉग। तो हम यहाँ पे सर्च कर टाइप कर देते हैं, आप यहाँ पे इजीली टाइप कर दें जो भी आपका website का नेम होगा। Then यहाँ पे नीचे आएंगे, एंटिटी टाइप में क्या है, बिजनेस है या फिर इंडिविजुअल है। तो हमारा इंडिविजुअल है। अगर आपका बिजनेस वगैरह से रिलेटेड है तो आप बिजनेस ही सिलेक्ट करें, या फिर आपका पर्सनल है तो आप इंडिविजुअल सेलेक्ट करें। एंट्री द कंट्री, कंट्री कौन से, इंडिया है, तो यहाँ पे मैं सिंपली इंडिया सर्च कर लेता हूँ।
यहाँ इंडिया से सेट कर दी है। स्टेट क्या है, मैं फ़िलहाल हूँ राजस्थान से, तो देन यहाँ पर राजस्थान मैंने सेट सेट कर दिया है। जहाँ से भी आप हैं, पाकिस्तान से, नेपाल से या फिर किसी अदर स्टेट से हैं, किसी दूसरे देश से हैं, तो उस हिसाब से आपको डिटेल्स डाल दी है। देन यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप कर देता हूँ। अब यहाँ आ जाएंगे, आपको जो आपकी privacy policy है कहाँ पे चाहिए, कौन से मतलब किसी ईमेल वगैरह पे मैसेज के द्वारा चाहिए या फिर वैसे ही आपको मिल जाए। तो यहाँ पे सिंपली एक मेल मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ एंड जो हमारी privacy policy है हमें यहीं पे मिल जाएगी वो। तो यहाँ पे कर दिया है बाय द मेलिंग, यहाँ पे हमें मैसेज चाहिए। यहाँ पे एक मेल, रैंडम मेल कोई भी आप देख सक दे सकते हैं, जो चाहे वो आपकी सही हो या ना हो, कुछ भी मैं यहाँ पे देता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे कर देता हूँ इस टाइप एंड यहाँ पे टाइप करने के बाद में सिंपली ऐसे ही मैं यहाँ पे मेल डाल दे रहा हूँ। और यहाँ पे इसका कंप्लीट एड्रेस करने के बाद में आपको यही मिल जाएगी जो आपकी privacy policy जनरेट होगी। एंड देन यहाँ पे नीचे करेंगे, इसमें आपको जो देखना है कि आप क्या चाहिए आपको, I I don't have want privacy policy professional, तो हमें प्रोफेशनल चाहिए नहीं चाहिए, हमें एक नॉर्मल privacy policy चाहिए। अगर आपको प्रोफेशनल प्रीमियम चाहिए तो वो ले सकते हैं, वो आपको उसके लिए कुछ पेड करना पड़ेगा, फ्री नहीं मिलेगी, तो हमें ये फ्री वाली चाहिए। नेक्स्ट स्टेप पे कर, कर देता हूँ क्लिक एंड सिक्स स्टेप यहाँ पे हम आ गए हैं। यहाँ पे आपको फिर से आपकी जो मेल आपने डाली थी वो यहाँ पे डाल दोबारा डाल के कंफर्म कर देनी है दोस्तों। कंफर्म कर दूंगा मैं यहाँ पे मेल को एंड कंफर्म करने के बाद में फिर यहाँ पे हम इसको जो है प्रोसेस कर देंगे नेक्स्ट में। तो फास्टली आपको डाल देना जो भी मेल आपने डाली थी, बस यहाँ पे रैंडमली वैसे ही पेस्ट कर देना कोई भी मेल वगैरह एंड जनरेट पे क्लिक कर दिया। अब देख सकते हैं जो जनरेटिंग है हमारी चल रही है एंड जैसे ही जनरेट कंप्लीट हो जाएगा तो लोडिंग हो रही है एंड ये जो आपकी privacy policy है वो आ चुकी है। बगल में आप देख सकते हैं जो privacy policy आपकी आई है, यहाँ पे आपको टेक्स्ट में दिखाई देगी, बट हमको एच टी एम एल से ही यूज करना है, एच टी एम एल से ही सेट करना है। हमारी privacy policy कुछ इस तरीके से बनकर रेडी हो जाएगी। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है कॉपी दिस क्लिप बोर्ड को, तो इस पर हम इस वाला जो यू आर एल है हमारा, यानी कि ये वाला जो मतलब कोड है, एच टी एम एल कोड है, सी एस एम एल है या फिर एच टी एम एल है, इसको कॉपी कर लेंगे। इसको कॉपी जैसे हम करते हैं, एक बार क्लिक करते हैं यहाँ पे कॉपी हो जाएगा एंड यहाँ पे आएंगे हम अपने जो पेज है हमारा जो हमने बना के रखा है। जैसे ही आप यहाँ पे आते हैं तो हमने ऊपर यहाँ पे privacy policy यहाँ पे टाइप करके रखा है। देन यहाँ पे आएंगे, यहाँ आ जाएंगे, एच टी एम एल व्यू पे करेंगे। सबसे पहले ये करना बहुत ज़रूरी है, ऐसे ही पेस्ट नहीं करना आपको। एंड देन यहाँ पे पेस्ट कर देंगे जो हमने कॉपी कोड यहाँ से किया है और वापस आएंगे, फिर यहाँ पे कंपोज व्यू पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं जो आपकी privacy policy है वो एकदम बन के रेडी हो गई है परफेक्टली। इस तरीके से आपको एक privacy policy जो है बना देनी है। दोस्तों जैसे ही आप इसको कंपोज व्यू से इस तरीके इस पे कंपोज व्यू पे करते हैं तो आपकी privacy policy आपके सामने दिख जाती है। अब यहाँ पे एक लिंक आपको आ जाती है जिसमें क्लिक करके इनको डी लिंक कर देना है, इनको हटा देना है एंड यहाँ पे इस तरीके से इसको हटा देंगे, या फिर आप इसको बिल्कुल डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ से हटाने के बाद में यहाँ से आप कर सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से कर देंगे या यहाँ तक, यहाँ से इसको डिलीट कर देंगे या फिर इसको डीलिंक कर देंगे। जहाँ जहाँ भी लिंक होंगी उनको हम हटा देंगे। ये हमारा website का लिंक है तो इसको रहने देंगे। बाकी नीचे जहाँ पे भी आपको ये लिंक दिखेंगी इस तरीके से क्लिक करेंगे, डी लिंक कर देंगे इस तरीके से। जहाँ पे भी सारी privacy policy आपको देख लेनी है एक बार कंप्लीट देखने के बाद में इसको जो है सेव कर देना है, अपडेट कर देंगे यहाँ से या फिर सेव कर देंगे। तो इसको करने के बाद में जैसे आप इसको करते हैं इसको बैक करेंगे, देन इसको व्यू करेंगे। अब इस पर जाएंगे व्यू पे, व्यू पे क्लिक करेंगे तो आपकी privacy policy जो है ओपन हो जाएगी।
देन यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने दिख रही दिख रही है, इस तरीके से आपको दिखने वाली है अपने website में। अब यहाँ पे आपको यूआरएल इसका कॉपी कर लेना है। अब इसको हम सेट करने वाले हैं फ्रंट पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो website है आपके सामने है, होम अबाउट अस कॉन्टैक्ट अस का पेज है। तो आप इससे हम चलेंगे अपने blogger के अंदर, एडिटर के अंदर, यहाँ आ जाएंगे। तो यहाँ एक ऑप्शन मिलता है लेआउट का, यहाँ पे क्लिक करेंगे। लेआउट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे एक ऑप्शन है टॉप नेविगेशन, यहाँ पे लिंक लिस्ट तो आपके आपके शायद थीम में पेज नाम से भी हो सकता है। तो यहाँ पे इस यहाँ पे ऐड न्यू आइटम पे क्लिक करेंगे। देन यहाँ पे न्यू आइटम क्लिक करने के बाद में नाम यहाँ पे दे देंगे privacy policy का, जो आपको पेज वहाँ पे शो कराना है, privacy policy या फिर गेट प्राइवेसी, ये कुछ भी कर सकते हैं आप। यहाँ पे इस तरीके से जो है इसको कर देंगे। एंड जो लिंक नीचे आपको दिखाई दे रहा है इसको हटा देंगे टेक्स्ट को, और यहाँ पे जो आपने कॉपी किया है उसको यहाँ पे पेस्ट करके इसको सेव करेंगे। देन यहाँ से सेव कर देंगे। बहुत ही आसानी से बहुत फास्ट ये काम आप कर सकते हैं। और इसको यहाँ से एक बार सेव अपडेट कर देंगे, टोटल लेआउट को अपडेट अपडेट कर देंगे। एंड अपडेट करने के बाद में एक बार आपको रिफ्रेश करके मैं इसको दिखा दूंगा जैसे सेव होता है। अभी प्रोसेस चल रही है, सेव हो गया है तो यहाँ पे आ जाएंगे। अभी यहाँ पे आपको तीन पेज दिख रहे हैं, होम, अबाउट अस, कॉन्टैक्ट अस। एक बार रिफ्रेश करता हूँ मैं, देख सकते हैं रिफ्रेश करने के बाद ही तुरंत यहाँ पे home, about us, contact us, privacy policy, तो ये सारे पेज आ गए हैं। अगर कोई और पेज आपको बनाना है, किस तरीके से सेटअप करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। ऑलरेडी वीडियोस अपलोड है सारे पेज की, सेपरेट वीडियो भी है, अलग अलग वीडियो है, उनको देखे। कोई चीज़ समझ ना आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, फिर से एक न्यू वीडियो बना दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको जेन्युइन कंटेंट्स यहाँ पे मिलते रहे।